नमस्कार व्यूअर्स, आज हम आए हैं नहर पार यानी कि greater faridabad, और आज हम देखेंगे sector 98 में सिचुएटेड एक प्रोजेक्ट। ये आप राइट साइड में देख सकते हैं अमृता हॉस्पिटल, और अभी हम हम हैं माता अमृतानंदमयी मार्ग पर, जो कि फोर लेन रोड है और यही आगे जाकर एफएनजी से कनेक्ट होगी। अभी फ़िलहाल इसकी क्वालिटी इक्का दुक्का जगह छोड़कर अच्छी है इस रोड की क्वालिटी, बट अब जहां हम 98 की तरफ जाने के लिए लेफ़्ट लेंगे, अब देखेंगे कि क्वालिटी रोड्स की अच्छी नहीं है या फिर वो एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं। तो ये एक कॉमन इशू है जो faridabad में आप देखेंगे। अ, अगर आप एंड यूज़ के लिए देख रहे हैं तो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि रोड कंडीशंस जो हैं वो इतनी अच्छी नहीं है, बट अगर आप 2031 का अगर आप मास्टर प्लान देखेंगे तो एक्सपेक्टेड है कि हमें कुछ बड़ी रोड्स और अच्छी कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी इन फ्यूचर। अभी हम आ चुके हैं sector 98 में, और यहाँ पर आप देखेंगे पहला प्रोजेक्ट, ये आप बैक साइड देख रहे हैं अमोलिक एस्टर वुड्स की। तो यहाँ पे मेनली तीन प्रोजेक्ट्स हैं, अमोलिक एस्टर वुड्स, मंशा ओक्स और सोहा नील सिटी। आज हम जो प्रोजेक्ट देखेंगे डिटेल में वो सोहा नील सिटी है, बट उससे पहले मैं एक बार आपको एस्टर वुड्स दिखा रहा हूँ बैक, अ, इसकी प्रोजेक्ट के बैक साइड से। और इससे पहले एक और वीडियो हमने बनाया था एस्टर वुड्स का फ्रंट साइड से, जो कि बेटर कनेक्टेड है, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और वहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अच्छी क्वालिटी वेल मेंटेन्ड सोसाइटी उधर से आप पाएंगे इसको। अभी बैक साइड से आप देख रहे हैं तो काफ़ी सारे प्लॉट्स जो हैं वो अभी रिसेंटली बैक साइड वाले उन्होंने रेडी किए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, स्ट्रीट लाइट्स, अ, ऑलरेडी हैं, कोई बहुत ज़्यादा फैंसी नहीं है but everything is in place. तो इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो रोड्स भी डिसेंट साइज़ की हैं, फ्रंटेज प्लॉट्स के आगे भी ठीक साइज़ का है। आप देख सकते हैं मेंटेनेंस यहाँ बैक साइड में आपको रिलेटिवली फ्रंट साइड से आपको इन्फीरियर लगेगी, बट ये इसलिए भी है क्योंकि ये प्लॉट्स अभी रेडी हुए हैं। इसके अलावा जो प्रोजेक्ट है आप देख सकते हैं काफ़ी ह्यूज प्रोजेक्ट है। अभी आपको फ्रंट साइड दिखनी भी शुरू नहीं हुई है। पार्क है यहाँ पर, अ, एक जो उन्होंने ऑलरेडी रेडी किया है जो कि वेल मेंटेन्ड एक पार्क है। यहाँ पर जो रेट्स चल रहे हैं इस टाइम पर अमोलिक एस्टर वुड्स में वो 65,000 टू 80,000 है। It depends on the plot size and also the location of the plot. आगे चलते हैं हम sector 98 में ही, तो नेक्स्ट प्रोजेक्ट आप देखेंगे लेफ़्ट साइड में सोहा का नील सिटी, जिसे हम डिटेल में कवर करेंगे। तो ये एंट्रेंस है सोहा डेवलपर्स की नील सिटी प्रोजेक्ट की। एक अच्छा मेन गेट आप यहाँ पर देख सकते हैं, बट इससे पहले हम इस प्रोजेक्ट को डिटेल में देखें। मैं एक बार आपको मंशा ओक्स ज़रूर दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ से हार्डली थर्टी फोर्टी मीटर्स पर राइट साइड में आप मंशा ओक्स का भी गेट देखेंगे। ये जो है इनके मेन गेट शायद नहीं होंगे, क्योंकि फ़िलहाल यही रोड एग्जिस्ट कर रही है यहाँ पे, तो ये इनके गेट्स हैं। बट आगे चल के जो मास्टर प्लान के हिसाब से यहाँ और रोड्स आनी है और वहाँ पर हो सकता है कि आप इनके मेन गेट्स देखें। फ़िलहाल हम वापस चलते हैं Soha Neal city की तरफ। आप देख सकते हैं Soha Neal city में ये मेन गेट है, एक अच्छा क्वालिटी का गुड लुकिंग मेन गेट आप देख सकते हैं। बट अगेन यही सब कुछ नहीं है, तो हम अंदर जाके सोसाइटी को और डिटेल में देखते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी कुछ कंस्ट्रक्शन भी प्रोग्रेस में है। ज़्यादातर आप जो यहाँ देखेंगे वो बिल्डर फ्लोर्स हैं, और जैसे कि ज़्यादातर आप और faridabad प्लॉट्स पे भी देखेंगे यहाँ पर स्टिल्ट प्लस फोर अलाउड है, तो आप देखेंगे यहाँ पे काफ़ी बिल्डर फ्लोर कंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं। फ़िलहाल <clears throat> यहाँ पर जो Sizes हैं वो 120 square yard to 160 square yard available हैं, और जो रेट्स हैं वो 55 टू 60 थाउजेंड है। Again it it varies based on size and location. ये आप कॉमर्शियल एरिया देख रहे हैं इस प्रोजेक्ट का। यहाँ फ़िलहाल अभी कोई कॉमर्शियल आया नहीं है, but this is the place earmarked for commercial. तो ये जो रेट्स मैंने आपको बताई सितंबर 2024 एज ऑफ सितंबर 2024 हैं, और आगे जाके चेंज हो सकते हैं। ये इन्होंने बीच में कुछ स्पेस बना रखे हैं इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन जनरेटर्स के लिए, जैसे आपने अभी राइट साइड में देखा। तो यहाँ पर जो ओवरऑल कंस्ट्रक्शन चल रहा है उसमें आप देखेंगे कि 80% कंस्ट्रक्शन जो है बिल्डर फ्लोर्स का है, और कुछ एंड यूज़ के आपको जो जनरली स्टिल्ट प्लस फोर या स्टिल्ट प्लस थ्री नहीं होंगे, वो यूजली एंड यूज़ के लिए होंगे, ऐसा आप मान सकते हैं। तो ओवरऑल जो ये है प्रोजेक्ट वो 13.5 एकड़्स अप्रॉक्सीमेटली इसका साइज़ है।
देख सकते हैं आप यहाँ पे लेफ़्ट साइड में आपने देखा एक बिल्डर फ्लोर और अब आगे जाकर आपको लगेगा कि एक एंड यूज़ के लिए बनाया गया घर है। तो ये आप देख सकते हैं इसके ठीक सामने यहाँ पर पार्क है। पार्क इसका काफ़ी अच्छे से मेंटेन्ड है। अदरवाइज़ अगर आप पूरे प्रोजेक्ट की बात करें तो मेंटेनेंस मुझे एवरेज लगा, बट पार्क काफ़ी अच्छा वेल मेंटेन्ड पार्क इन्होंने बनाया है। इसमें कुछ ओपन जिम भी है। कॉर्नर में अगेन आप यूटिलिटी स्पेस देख सकते हैं। राइट साइड में आप देख सकते हैं 160 स्क्वायर यार्ड 160 गज के प्लॉट्स, और ये लेफ्ट साइड में अगेन ये फ्रंट व्यू है इस पार्क का, काफ़ी अच्छा वेल मेंटेन्ड पार्क। तो ये ओवरऑल प्रोजेक्ट है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप आगे देखेंगे तो कम्युनिटी स्पेस, जो कि हर बिल्डर को कुछ स्पेस जो है वो देना होता है अथॉरिटी को, तो वो स्पेस आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ओवरऑल ये प्रोजेक्ट है। हम आज आपको सोहा नील सिटी दिखाना चाह रहे थे, पर इसके अलावा भी और प्रोजेक्ट्स हैं जैसे मंशा ओक्स, उसको भी हम आगे जाकर कवर करेंगे। हमने एमोलिक एस्टरवुड्स को भी देखा आज बैक साइड से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा। और भी आपके कोई क्वेरीज हों तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। एमोलिक एस्टरवुड्स का अगर आप फ्रंट साइड से वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप देख सकते हैं। Thank you so much.